हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे गोभी के पराठे बहुत ही टेस्टी और इजी तरीके से। ना तो आपके पराठे बिल्कुल फटेंगे और बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी क्रिस्पी आपके पराठे बनके तैयार होंगे। और साथ के साथ मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी कि कैसे आप गोभी के पराठे बनाएँ जिससे आपको गैस वगैरह या फिर पेट दर्द वगैरह की भी दिक्कत ना हो। तो रेसिपी पूरा देखिए, अच्छी लगे तो लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आएँ तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, गोभी के पराठे बनाने के लिए मैंने ये एक गोभी ली है, जिसको देखिए मैंने टुकड़ों में काट लिया है, साथ ही ली है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च। एक लाल मिर्च भी है इसमें जो हरी हो जाती है वही वाली। अब इन सभी चीज़ों को हमें इस तरह के चॉपर में बिल्कुल बारीक कर लेना है। आप चाहें तो ग्रेट कर सकते हैं अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो, नहीं तो आप मिक्सी के अंदर भी इसको बिल्कुल पल्स पे करके दो तीन बार चलाएँगे तो भी ऐसा ही आपका मिक्सचर बन जाएगा। और अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल के मिक्स करके थोड़ी देर के लिए हम गोभी को छोड़ देंगे। नमक मिलाने से गोभी अपना सारा जितना इसका मॉइस्चर है वो रिलीज़ कर देगी। और इस तरह से देखिए एक बार हाथ से हम थोड़ा सा प्रेशर लगाते हुए मिक्स करेंगे ताकि पूरा इसका पानी जो है वो निकल जाए। अब हम क्या करेंगे, दोनों हाथों की सहायता से इस तरह से हम गोभी को निचोड़ लेंगे। इससे पूरा गोभी का पानी निकल जाएगा। और ये जो एक्स्ट्रा वाला ये वाला पानी होता है ना, इसी से हमें गोभी जो होती है वो पेट दर्द, सिर दर्द वगैरह की शिकायत होती है, मतलब गैस बनाती है। जब ये पानी आप निकाल देंगे ना तो गोभी फिर आपकी बिल्कुल भी आपको कोई दिक्कत नहीं होगी खाने में। तो देखिए कितना सारा पानी निकल रहा है। सारा पानी हमें इसी तरह से निचोड़ देना है। और इस पानी को आपको यूज नहीं करना, इसको आप थ्रो कर सकते हैं या पौधे में डाल सकते हैं। तो सारी गोभी मैंने निचोड़ ली। अब इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो सूखे मसाले में सबसे पहले हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर डेढ़ से दो चम्मच। थोड़ा सा पाउडर मसाला आप ज़्यादा ही डालिए जब भी आपको इस तरह के मॉइस्चर वाले कोई पराठे बनाने हो, जैसे किसी वेजिटेबल के। थोड़ा सा डाल दिया मैंने लाल मिर्च। मिर्च मैंने इसमें हरी भी डाली थी, आप अपने टेस्ट के हिसाब से मिर्च देख सकते हैं। आधी चम्मच आमचूर पाउडर। नमक हमने पहले भी डाल दिया था तो इस टाइम हम थोड़ा सा देख के डालेंगे। मैंने ये वन फोर टेबल स्पून काला नमक डाला है। आप इसकी जगह सेंधा नमक या सफ़ेद नमक भी डाल सकते हैं। दो चुटकी के जितना इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर। और ज़रा सा नमक और डाल दिया है, थोड़ी सी डाल दी है काश्मीरी लाल मिर्च। ये टोटली ऑप्शनल है, वैसे इससे थोड़ा सा कलर अच्छा आएगा। और अब इसमें डाल दी कसूरी मेथी को क्रश करके, बहुत अच्छा इससे भी स्वाद आता है। आप चाहें तो इसमें एक प्याज भी बारीक काट के डाल सकते हैं। सभी मसालों को गोभी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। बिल्कुल इस टाइम पे हल्के हाथ से ही मिक्स करेंगे, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाएँगे, नहीं तो दोबारा से गोभी जो हमारी वो गीली गीली हो जाएगी। क्योंकि इन सब्जियों में बहुत ज़्यादा अपना खुद का पानी होता है तो इनको थोड़ा सा हमें जेंटली हैंडल करना होता है। यहाँ पे मैंने ले ली है दो कटोरी आटा, गेहूँ का आटा है ये। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, एक चम्मच डालेंगे तेल या घी और मिक्स करते हुए हमें आटे को गूँथ लेना है। हल्के गुनगुने पानी से मैं आटा गूँथ रही हूँ, इससे बहुत जल्दी हमारा आटा फूल के सेट हो जाएगा और बहुत बढ़िया फिर पराठे बनेंगे।
थोड़ा थोड़ा पानी लगाते हैं हमें सेमी सॉफ्ट डो लगा के तैयार करना है। ना तो आटे को बहुत ज़्यादा आपको टाइट गूँथना है, ना ही बहुत ज़्यादा नरम रखना है। ज़्यादा टाइट आटे से भी जब आप कोई स्टफ़ पराठा बनाते हैं ना तो वो डेफिनेटली फिर फट ही जाता है। तो जब भी आपको कोई स्टफ़ पराठा बनाना हो, आप आटे को हल्का सा लूज ही रखिए, बहुत ज़्यादा चिपचिपा भी नहीं करना है। ऊपर से मैंने थोड़ा सा घी ले लिया है और इस तरह से मसलते हुए अब आटे को हमें चिकना कर लेना है। तो बहुत बढ़िया वाला देखिए आटा हमारा बनके तैयार हो गया और एकदम सॉफ्ट आटा गूंदा है। आटे को भी आप 10 मिनट के लिए रेस्ट पे रख सकते हैं। गर्म पानी से हमने आटे को गूँथा था तो बहुत बढ़िया से मलाई जैसा चिकना हो जाएगा। और 10 मिनट के बाद देखिए कितना बढ़िया आटा गूँथ गया है, हमारा जो है सेट हो गया है। अब इसमें से हम एक लोई निकालेंगे। तो पराठा आप अपने हिसाब से मोटा, बड़ा, छोटा जैसा आप चाहें बना सकते हैं। कितना आपको किस साइज़ का पराठा चाहिए। मैं मीडियम साइज़ के पराठे बनाऊंगी। तो मैंने ये एक देखिए बड़े नींबू के जितनी लोई ले ली है और इस तरह से सूखा आटा लगाते हुए अब इसको हम एक कटोरी के जैसा शेप देंगे, क्योंकि हम पराठे में गोभी अभी स्टफ़ करने वाले हैं। बीच का हिस्सा आपको इसका मोटा रखना है और साइड साइड में से इसको बढ़ाते हुए कटोरी जैसा बना लेना है। अब इसमें आप मनपसंद जितनी चाहें उतनी स्टफिंग भर सकते हैं। मैंने देखिए ढाई चम्मच भर दी है। और जैसे हम गुजिया को सील करते हैं पहले इस तरह से सील करेंगे और उसके बाद इसको जोड़ते हुए दोबारा से गोल कर लेंगे। दोबारा से थोड़ा सूखा आटा लगा के इसको बढ़ाएंगे ताकि इवनली पूरे पराठे में स्टफिंग फैल जाए। हाथ को थोड़ा सा हल्का ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाएंगे। और अब बेलन की सहायता से इसको बढ़ा लेंगे। बेलन का भी आपको बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना। बीच बीच में अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप सूखा आटा लगा सकते हैं। तो पराठा हमने बेल लिया। इसको हम तवे पे डालेंगे। तवा मैंने पहले से ही रख दिया था गैस पे गर्म होने के लिए। और दूसरा पराठा और बेल के मैं दिखाऊंगी आपको। दोबारा से वैसे ही हमें एक लोई ले लेनी है। सूखा आटा लगाते हुए इसको बीच में से मोटा रखते हुए हमें एक कटोरी का आकार देना है। अब इसमें स्टफिंग डाल देंगे। तो मैं एक ही साइज़ के देखिए पराठे बना रही हूँ। मैं वैसे ही मैंने जैसे पहले पराठे में ढाई चम्मच स्टफिंग डाली थी, वैसे दूसरे में भी इतनी डाल दी है। और इसको दोबारा से गोल करते हुए इस तरह से फिर से फैला देंगे ताकि स्टफिंग पूरे पराठे में अच्छे से एक जैसी फैल जाए। अब हल्के हाथ से बेलन चलाते हुए हमें इसको गोल गोल बना लेना है।
तो देखिए कैसे पूरे पराठे में स्टफिंग अच्छे से आप देख सकते हैं, झाँक रही है। और अब घी लगाते हुए हमें पराठे को क्रिस्पी होने तक सेकना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही पराठे सेकेंगे ताकि अंदर तक जो गोभी है वो सिक जाए, बिल्कुल भी कच्चापन ना आए इसके अंदर। और घी में बहुत बढ़िया पराठे लगते हैं सिके हुए। आप ऐसे चाहें तो कोई जो ऑयल आप यूज करते हैं उसमें भी पराठे सेक सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया पराठा सिक के तैयार हो गया, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी। इस पर आप मक्खन, बटर या फिर दही के साथ इस पराठे को खाइए, बहुत ही मज़ा आता है। और लास्ट में थोड़ा सा घी और लगा देंगे इसके ऊपर। आप इन पराठों को बटर के साथ भी सेक सकते हैं। तो हमारा बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी सा गोभी का पराठा सिक के तैयार हो गया है। इसी तरीके से हम अपने बाकी के पराठे भी सेक लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से आप गोभी के पराठे बनाइए, इससे आपके दो काम होंगे। एक तो आप बिना किसी टेंशन के, बिना झंझट के पराठे बना पाएंगे, मतलब फटने वगैरह की कोई टेंशन नहीं है। साथ के साथ बहुत सारे लोगों को जिनको गोभी सूट नहीं करती है वो भी गोभी के पराठे खा सकते हैं, क्योंकि हमने जितना भी इसका जो होता है ना पानी एक्स्ट्रा वो निकाल दिया था, तो अब इससे गैस वगैरह की भी आपको दिक्कत नहीं होगी। और गोभी के पराठे लगते तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हैं खाने में। तो इन पराठों को आप बनाइए, गर्मा गर्म इंजॉय कीजिए। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के लिए सिर्फ इतना ही। जल्दी मैं आप सबसे मिलूंगी एक और नई और एक इंटरेस्टिंग सी रेसिपी के साथ। तब तक मैं उम्मीद करती हूँ आप मेरी रेसिपी इंजॉय कर रहे होंगे। अगर इंजॉय कर रहे हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताएँ।